नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है Career Bit की इस फैमिली में। दोस्तों, उत्तर प्रदेश में बीएड में एडमिशन के लिए ऑनलाइन आवेदन 11 फरवरी 2019 से स्टार्ट हो चुके हैं। लगभग 15 दिन बीत जाने के बाद भी आवेदनों की संख्या को देखते हुए यह निश्चित तौर पर कहा जा सकता है कि अभ्यर्थियों का बीएड से मोह भंग हो गया है। दोस्तों, क्या है पूरा मामला और यदि आप भी बीएड सत्र 2019-20 में एडमिशन लेना चाहते हैं तो इस वीडियो के किसी भी पार्ट को बिना स्किप किए हुए बने रहें Career Bit के इस चैनल पर। आगे बढ़ने से पहले आप लोग को याद दिला दूं कि यदि आप Career Bit के इस चैनल पर नए हैं तो कृपया इसको सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल के आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि जब भी किसी नए अपडेट के लिए मैं वीडियो बनाऊँ तो उसका नोटिफिकेशन आपको समय से मिल सके। और अगर आपने इसे पहले से सब्सक्राइब कर रखा है तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद। दोस्तों, 28 जून सन 2018 की एनसीटीई द्वारा जारी किया गया गजट, जिसमें बीएड को भी प्राथमिक में मौका दिए जाने के संदर्भ में प्रावधान किया गया था, इसके बाद से उम्मीदें जताई जा रही थी कि बीएड सत्र 2019-20 में आवेदनों की संख्या बम्पर हो सकती है। लेकिन दोस्तों, 15 दिन बीत जाने के बाद भी अभी मात्र 75,000 आवेदन ही आए हैं सत्र 2019-20 में अभ्यर्थियों के द्वारा। दोस्तों, इसी के संदर्भ में आप पेपर में एक आर्टिकल देख पा रहे हैं। अगर टोटल नंबर ऑफ़ सीट्स की मैं बात करूं तो लगभग 2 लाख के आसपास सीट्स हैं बीएड सत्र 2019-20 में एडमिशन के लिए, लेकिन 15 दिन बीत जाने के बाद भी मात्र 75,000 आवेदन आना निश्चित तौर पर जॉब ना होने के कारण युवाओं का बीएड से मोह भंग होना भी एक महत्वपूर्ण कारण है। दोस्तों, आप लोग क्या कुछ सोचते हैं कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। आज के वीडियो में बस इतना ही। ऐसे ही महत्वपूर्ण अपडेट्स के लिए बने रहें Career Bit के इस चैनल के साथ। धन्यवाद।